खबर मध्य प्रदेश के कुरई से है, जहां SEMARIYA गांव में सोमवार रात गोकशी का आरोप लगाकर दो आदिवासियों की पीट पीटकर हत्या करने के नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अन्य आरोपियों की तलाश में टीमें अलग अलग स्थानों पर दबिश दे रही हैं। सिवनी एस पी ने बताया कि अन्य आरोपियों को जल्द ही गिरफ्तार किया जाएगा। एस पी कुमार प्रतीक ने बताया कि सोमवार रात लगभग तीन बजे करीब पंद्रह बीस लोगों ने गोकशी के शक पर SEMARIYA गांव निवासी धनसा इनावती, सागर गांव निवासी संपत बट्टी और ब्रजेश को घेर लिया। आरोपितों का कहना था कि ये गोमांस ले जा रहे थे। आरोपियों ने लाठी डंडों से तीनों की जमकर पिटाई की थी। इसी बीच बजरंग दल के किसी पदाधिकारी ने बदला पार पुलिस को फोन लगा दिया। पुलिस ने गंभीर रूप से घायल तीनों को जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां धनसा और संपत ने दम तोड़ दिया। दोपहर करीब बारह बजे ग्रामीणों ने हाईवे पर जाम लगा दिया। उनकी मांग थी कि सभी आरोपियों के वैध अवैध मकानों पर बुलडोजर चलाया जाए। आंदोलनकारी शाम तक इसी बात को लेकर अड़े रहे। सहमति बनने के बाद करीब छह बजे जाम हट सका। प्रशासन ने मृतकों के स्वजन को परिजनों को आठ दशमलव दो पाँच लाख रुपए की सहायता राशि स्वीकृत की है। बरघाट विधायक अर्जुन सिंह काकोड़िया के आरोप हैं कि आरोपित बजरंग दल से जुड़े हुए हैं। इन्होंने संगठन पर प्रतिबंध लगाने की मांग भी की है। पुलिस ने शेर सिंह पुत्र दुर्गा प्रसाद राठौर निवासी बादलपार, अजय पुत्र शिव प्रसाद साहू निवासी गोपालगंज, वेदांत पुत्र पूनम सिंह चौहान निवासी बादलपार, दीपक पुत्र लेखराम अवधिया निवासी गोपालगंज, बसंत रघुवंशी, रघुनंदन गजराज रघुवंशी आदि को आरोपी बनाया है और गिरफ्तार कर लिया है। एक आरोपित शेर सिंह की पान की दुकान भी हटा दी गई है।
यहीं आ गए ना, आपके बीच आ गए हैं, अब सब काम होगा। यहीं पे बैठे हुए आपके साथ।
अगर जैसे घटना के बारे में आप देखेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार की सूचना हमारे पास प्राप्त हुई है कि मांस ले जाना ये अपराध की श्रेणी में आता है, तो इस प्रकार के इसको लेकर के आपस में जो विवाद हुआ और इसके कारण ये घटना घटी, तो इस प्रकार की स्थिति। अब इसमें ये कहना कि किसी संगठन ने या किसी व्यक्ति ने इस प्रकार का अपराध किया या सामूहिक इस घटना को अंजाम दिया, ये कहना ठीक नहीं है। जो भी वस्तु स्थिति है, जांच के बाद, जांच में जो तथ्य आएंगे वो सामने सारा विषय आ जाएगा और उस पर कार्रवाई होगी।
दस से बारह दस से बारह किलो।
गिरफ्तारी जहां तक होना का गिरफ्तारी का सवाल है, छह लोग गिरफ्तार जो नामजदगी उस घटना में जो लोग शामिल थे तो नामजदगी उनको गिरफ्तार किया गया। और बाकी जैसे ये भी कहा गया है कि दस से बारह लोग थे, तो उनमें से तीन लोग और गिरफ्तार हुए, ऐसे नौ लोग गिरफ्तार हुए।